So hi this is Prabhat Ranjan. आज के इस वीडियो में REVIEW कर रहे होंगे the King's Grammar by S Chand Publications, जिनके ऑथर हैं sanjay kumar sinha, जिनके नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी दर्ज है। बुक के ऊपर क्लियरली लिख रखा गया है the longest grammar teaching in the world for 73 hours and 37 minutes, पहला रिकॉर्ड, और दूसरा fastest grammar teaching in the world का इनके नाम रिकॉर्ड दर्ज है। इसी के साथ अगर बुक के अंदर चले तो सबसे पहले हमें कंटेंट्स मिलता है दो पेज का। सबसे पहले पेज में देख सकते हो टोटल 18 टॉपिक्स हैं, और दूसरे पेज को भी देख लो तो आप देख सकते हो टोटल कुल मिला के इकतीस, थर्टी वन टॉपिक बन जाते हैं इस पूरे बुक के अंदर। यानी टॉपिक वही सारे जो हमारे 6 7 8 9 में बेसिक जो हमारे टॉपिक्स होते हैं, english grammar जो चीजें होती हैं, रेन एंड मार्टिन वगैरह बुक्स देखते हो, उन्हीं की कैटेगरी का हमारा बुक है। अब चलिए अंदर चैप्टर में चलते हैं कि किस तरीके से चीजों को समझा रखा गया। तो सबसे पहले चैप्टर देख ले डिफिनेशंस, यानी कि भैया डिफिनेशन ऑफ ग्रामर। ग्रामर क्या होता है, ग्रामर के अंदर जो मेन मेन टॉपिक्स पढ़ते हो, आपका टेंस वगैरह सभी का एक बेसिक्स पहले दिया जाएगा, ताकि जब इनके बारे में डिटेल में पढ़ने जाओगे तो पहले कुछ आइडिया रहेगा कि हम बात क्यों कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं। जैसे सबसे पहले देख सकते हो डिफिनेशन के अंदर ग्रामर हमारा पहला टॉपिक है। पहली बात तो हम ग्रामर ही पढ़ रहे हैं, तो ग्रामर क्या होता है, तो ग्रामर को इन्होंने अपने ऑब्जर्वेशन से कुछ ग्राम प्लस ए आर, ग्राम अर में तोड़ा है। तो ग्राम का मतलब हम मेजरमेंट समझते हैं और अर का मतलब अर से थोड़ा सा डूअर बना दिया इन्होंने। मेजरमेंट ऑफ लैंग्वेज बोलते हैं ग्रामर को। इतने छोटे छोटे सिंपल से शब्दों में लिखा गया। ग्रामर का मतलब क्या है, यानी जैसे आप किसी स्केल, तराजू जिसे हम हिंदी में कहते हैं, इससे आप नापते हो वजन वगैरह हो गया, तो किससे हम लैंग्वेज को मेजर करेंगे, लैंग्वेज सही है या नहीं है। तो वो अगर इंग्लिश की बात करें तो english grammar, हिंदी की बात करते तो हिंदी ग्रामर हो गया। इसी प्रकार से छोटे-छोटे चीजों में तोड़ा गया, एग्जाम्पल्स प्रॉपर हमें देखने को मिल जाते हैं। और मल्टी कलर एडिशन तो है ही है, ढेर सारे पिक्चर्स वगैरह हमें देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि छोटे-छोटे बच्चे अगर पढ़ रहे होंगे, क्योंकि ये सारे बुक्स वो हैं जो कि छोटे बच्चों से लेकर क्लास 6 7 8 से लेकर अगर आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो, कभी भी अगर आपको ग्रामर की नीड है, आपके लिए बुक सूटेबल रहने वाला है। फिर जैसे डिफिनेशन का मतलब क्या होता है, इसका भी डिफिनेशन, डिफिनेशन मतलब डी प्लस फाइन। तो ये सारी छोटी-छोटी चीजों को लेकर आप देख सकते हो, कुछ एग्जाम्पल्स वगैरह हो गए, कुछ डिफिनेशंस हो गए। अगले पेज में हमें टेंस देखने को मिल जाता है। टेंस का मतलब इन्होंने टाइम प्लस सेंस में, टेंस में बोलते हैं ना पास्ट प्रेजेंट आपका फ्यूचर, मतलब टाइम का जो सेंस दे रहा है उसे हम टेंस कहते हैं। एग्जाम्पल्स हो गया, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर सारी चीजें लिखी गई हैं। सेंटेंस क्या होता है भैया, क्योंकि यहीं से तो कुछ कुछ सेंटेंस के छोटे छोटे पार्ट्स में हम ग्रामर की चीजें लगाते हैं। सेंटेंस मतलब सेंस ऑफ टेंस। तो यही सारी छोटी छोटी एक एक करके बेस बनाता हुआ गया हमारा ये चैप्टर। सब्जेक्ट क्या होता है, तो सब प्लस जेक्ट, यानी कि समबडी प्लस डू। तो इसका भी एग्जांपल देख सकते हो। प्रेडिकेट के इसी प्रकार हमारा छोटा छोटी चीजों में ब्रेकडाउन किया गया। नेक्स्ट पेज में ऑब्जेक्ट और मॉडल ऑक्सिलरी का दिया गया है। फिर आपका लैंग्वेज क्या होता है, लिटरेचर को कैसे छोटी छोटी चीजों में ब्रेक कर सकते हैं।
पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होता है, तो ये सारे आप देख सकते हो। अगले पेज में हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच और फिगर ऑफ स्पीच, यानी कि जैसे पार्ट, पार्ट्स ऑफ स्पीच और फिगर ऑफ स्पीच में क्या डिफरेंस है। पार्ट्स ऑफ स्पीच एक सेंटेंस लेकर उसे छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रेक किया गया, जैसे ही प्रोनाउन है, इज वर्ब्स है, मतलब एक-एक पार्ट को छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रेक करके समझाया गया है। वहीं फिगर ऑफ स्पीच देख सकते हो, ये अपने आप में एक मेटाफर है। तो ये दोनों डिफरेंस अभी आपको डिटेल में फिगर ऑफ स्पीच हो गया, पार्ट ऑफ स्पीच इस चैप्टर में नहीं पढ़ना था, इसमें आपको एक बेसिक्स दिया गया था कि अब अगर कुछ कंफ्यूजन आ रहा तो इनके पर्टिकुलर चैप्टर्स पढ़ लो ना यार, तभी तो मतलब इसमें बेसिक्स सभी है डेफिनेशन वाले पेज में। और फिर उसके बाद अगर इंटरेस्ट आ रहा हो तो आगे तो हम पढ़ेंगे ही डिटेल में पूरा बुक। इसी तरीके से छोटे-छोटे चीजों को पिरो पिरो कर समझाया गया है आपको। तो जैसे पहला चैप्टर हम लेते हैं figure of speech, chapter number 12 है, पेज नंबर 174 पे। तो आप देख सकते हो किस तरीके से चीजों को लिख रखा गया है। बिल्कुल एक मल्टी कलर बुक जो हमारा होता है, ताकि छोटे-छोटे स्टूडेंट्स को ज्यादा बोरियत फील ना हो, तो इन सभी चीजों का तो ध्यान रखा ही गया है। इसी के साथ अगर आप देखो छोटे-छोटी चीजों में, जैसे एंटीथेसिस, ऑक्सीमोरॉन, इनमें कहां कुछ, जैसे एंटीथेसिस को कैसे हम ब्रेक कर सकते हैं, एंटी प्लस थेसिस, इनके ऑब्जर्वेशन, खुद के ऑब्जर्वेशन के हिसाब से कहीं पर कुछ चीजें लिख रखी गई हैं, कहीं पर अगर एग्जैक्ट मीनिंग कुछ बनता है तो ये सारी चीजें लिखते हुए काफी बारीकी से चीजों को ब्रेक डाउन करते हुए समझाया गया है। यानी कि ट्रेडिशनल जो एक डिफिनेशन वाला मेथड होता है उससे हटकर अगर कुछ विजुअल तरीके से समझाया जा सके, क्योंकि हम जानते हैं अ पिक्चर डिपिक्ट्स 1000 वर्ड्स, तो अगर कुछ पिक्टोरियल तरीके से, अगर कुछ कहीं पर लग सकता है विजुअल इफेक्ट्स के साथ समझाया जा सकता है, ब्रेक डाउन कर करके मल्टी कलर्स में चीजों को समझाया जा सकता है, तो वो सारी चीजें की गई हैं। जैसे कई सारे बुक में देखोगे एंटीथेसिस का अलग से पूरा डेफिनेशन वगैरह सारी चीजें हो गई, ऑक्सीमोरॉन का अलग से, लेकिन अगर दो चीजें सिमिलर टाइप की हैं तो दोनों को साथ में लिखो या डिफरेंसेस दिखाओ, तो उन सभी चीजों से स्टूडेंट्स को ज्यादा एक कंपेरेटिव तरीके से याद हो पाता है। फिर इसी की तरह से हमारे पास सिमिली और मेटाफर का दिया गया है अगले पेज में। एलिटरेशन, रिपीटेशन, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेज है, एग्जाम्पल्स कहीं होने हुए, जैसे in the figure of, in this figure of speech a letter is repeated, alliteration में बताया गया है, और in this figure of speech repetition वाले में a phrase etcetera is repeated. जैसे कहने का मतलब यह है एलिटरेशन में कोई एक पर्टिकुलर लेटर रिपीट होता है, लेकिन वहीं आपके रिपीटेशन में कोई पर्टिकुलर फ्रेज रिपीट हो रहा होता है। जैसे बी, एलिटरेशन में बी को मार्क किया गया है, एफ को मार्क किया गया है, लेकिन वहीं अगर आप देखो रिपीटेशन में तो पर्टिकुलर कोई कोई वर्ड्स को पूरी तरीके से मार्क किया गया है। ठीक है, इसी तरीके से देख सकते हो पन और टोटोलॉजी में आपका डिफरेंस दिया गया है। नेक्स्ट पेजेस में चलो आपके लिटोट्स, आयरनी के बीच का डिफरेंस, तो ध्यान से देखो अगर, तो जैसे लिटोट्स को दिया गया है लाई प्लस पॉजिटिव में ब्रेकडाउन किया गया, लाई मतलब नॉट और निगेशन, तो इस तरीके से चीजों को जितना सिंप्लीफाई किया जा सकता है, ब्रेक डाउन किया जा सकता है, इस तरीके से चीजों की गई है। अब जैसे दो दो का पेयर बन रहा था, अभी अगर कहीं लगे कि तीन चीजें एक साथ अगर कहीं हो सकती, इंटरोगेशन, एक्सक्लेमेशन, अपोस्ट्रोफी, तो एक जगह इन सभी को क्लब किया गया है। पर्सोनिफिकेशन, ट्रांसफर्ड एपिथेट, यानी कंटेंट में कहीं कोई कमी नहीं छोड़ी गई। जो लेकिन जो ट्रेडिशनल मेथड वाला हमारा एक्सप्लेनेशन डेफिनेशन होता है उससे हटकर जो थोड़े बहुत रिक्वायर्ड डेफिनेशन है वो तो है ही है, कहीं कमी नहीं की गई डेफिनेशन में। लेकिन इसी के साथ जहां पर अगर एग्जाम्पल रिक्वायर्ड है, जहां पर अगर हमें लग रहा है कि पिक्टोरियल तरीके से, और खासकर मैंने देखा जगह जगह पर अगर किसी पर्टिकुलर वर्ड को स्टूडेंट्स को समझाना हो, याद रखवाना हो, तो कैसे इनके खुद के ऑब्जर्वेशन से उस वर्ड को दो पार्ट्स में ब्रेक किया गया कि इन दोनों वर्ड्स को मिलाकर कुछ कुछ ऐसा मीनिंग बनता है, तब ये हमारा वर्ड बनता है। जैसे देख लो personification, person plus fiction, fiction का मतलब दिया गया है not real slash non living, मतलब जहां भी स्टूडेंट्स को लग सकता है कि ये थोड़ा कंफ्यूजिंग वर्ड है, वहां पर भी थोड़ा सा फोकस किया गया है, मीनिंग्स दिए गए। यानी कि इस बुक के साथ अगर जा रहे हो तो और कुछ बुक को पढ़ते पढ़ते दूसरा और कुछ रेफर करने की जरूरत है नहीं हमें। तो इसी तरीके से आपके जितने भी फिगर ऑफ स्पीच हो गए वो सारी चीजें देने के बाद इसके बाद हमें देखने को मिलता है जैसे एलिटरेशन, रिपीटेशन, सिमिली, इनके साथ और कुछ कुछ एग्जाम्पल्स वगैरह सारी चीजें हमें देखने को मिल जाती हैं। और काफी ज्यादा आपका पिक्टोरियल यानी कि स्टूडेंट्स को, छोटे बच्चों को पिक्चर्स वगैरह बुक में देखने रंग बिरंगे काफी पसंद होते हैं, तो उस पर भी ध्यान दिया गया, यानी कि एक एक एस्पेक्ट से बुक को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। इसी तरीके से आपका irony, litotes, interrogation, exclamation, apostrophe, hyperbole, जितना भी चीज, जितने भी चीजें हो सकती है सभी को एक एक तरीके से, और बस नॉर्मल एग्जांपल नहीं, बार बार मैं बोल रहा हूं कि जो इनका कीवर्ड है उसे हाईलाइट करने का जितना कलरफुल तरीके से बॉक्स में बंद करके हो सकता है, उसका मीनिंग हो सकता है, जो भी है, हर तरीके से चीजों को सॉल्व करते हुए बताया गया है। तो अगर और हम बुक के अंदर बढ़ें, जैसे इस हमारे फिगर ऑफ स्पीच वाले चैप्टर में अभी तो हमें जितने भी आपके 32 फिगर ऑफ स्पीच होते हैं सभी का पिक्टोरियल फॉर्म में जितने भी एग्जाम्पल्स हैं सारी चीजें दी गई थी। चलिए एक और, एक और चैप्टर हम देख लें, जैसे हम देखते हैं अपना फ्रेज, पेज नंबर 208 पे। तो फ्रेज में हमें क्या देखने को मिल रहा है कि फ्रेज को दो हिस्सों में तोड़ा गया है, फेज प्लस रेज, मतलब इनके खुद के ऑब्जर्वेशन से अगर स्टूडेंट को कैसे मतलब हंसी हंसी खेल खेल में चीजों को समझाते हैं उसी तरीके से चीजों को ब्रेक डाउन करते हुए समझाया गया है। फ्रेज को इन्होंने फेज प्लस रेज में तोड़ा है, रेज को इन्होंने सुनाई दे रहा है इरेज जैसा, तो इरेज, अब इरेज का मतलब ओमिट और फेज का मतलब इंपॉर्टेंट पार्ट, यानी कि समझाया है कि फ्रेज एक ऐसा चीज होता है जिसका इंपॉर्टेंट पार्ट हम सिर्फ देखते हैं और बाकी चीजों को हटा देते हैं। एक पर्टिकुलर सेंटेंस में जो सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड है उसे फ्रेज कहा गया और बाकी सब चीजों को हमने हटा दिया। अब important part subject, verb, object, complement कुछ भी हो सकता है। तो देखिए बहुत ज्यादा मैं बार बार बोल रहा हूं कि चीजों को बढ़ा चढ़ाकर लिखा नहीं गया है बार बार, मतलब पूरे सेंटेंस के फॉर्म में, जहां पर विजुअल इफेक्ट्स के साथ जहां स्टूडेंट्स को समझ आ सकता है उस तरीके से चीजों को लिखी गई है।
बट अगर कहीं रिक्वायर्ड डेफिनेशन है, जैसे नीचे फ्रेज का डेफिनेशन भी लिख दिया गया, phrase is a part of sentence without a subject, verb, object और complement, phrase does not contain a subject and a verb. तो ये सारी चीजें हम देख सकते हैं। फिर सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट का कुछ एग्जांपल, शी स्पीक्स इंग्लिश, ये सारी चीजें आप देख सकते हो। नेक्स्ट पेज में चलो तो एग्जांपल 1 2 3 देख पा रहे हो, और हर एग्जांपल के अंदर सभी एग्जांपल्स को छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रेक डाउन किया गया है। और साथ ही साथ बच्चे हो, अगर बोर ना हो जाओ, अगर छोटे बच्चे इस बुक को परचेस करो, एक्चुअली किसी भी एज ग्रुप, किसी को भी अगर ग्रामर पढ़ना हो, जो कि हमारे छोटे-छोटे क्लासेज से लेकर कभी भी आप ग्रामर अगर किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हो, कभी भी इस बुक को परचेस कर सकते हो। लेकिन खासकर छोटे बच्चों के लिए अगर कहीं बोरियत फील ना हो तो पिक्चर्स वगैरह सारी चीजें दी गई हैं। और कहीं अगर रिक्वायर्ड एक्सरसाइजेस है, देखिए एग्जांपल्स तो हर जगह मिल जाएंगे, लेकिन जैसे फ्रेज वाले, फिगर ऑफ स्पीच वाले चैप्टर में हमें आपका एक्सरसाइज देखने को नहीं मिला, लेकिन इनमें एक्सरसाइज हमें देखने को मिल रहा है। जैसे एक्सरसाइज नंबर 14 ए, 14 बी देख सकते हो, ए एक्सरसाइज में 14 क्वेश्चन, 14 बी में आपके 15 क्वेश्चन, और उसके बगल में ब्रैकेट में भी लिख रखा गया कि बेसिक एक्सरसाइज है, किस तरीके का एक्सरसाइज है, मतलब लेवल वाइज डिफिकल्टी के हिसाब से भी बांट रखा गया है। इसी के साथ फिर दूसरा टॉपिक अगले पेज में, उसके एग्जाम्पल्स हो गए, फिर adverb, adverb, adverb phrase and adverb clause, ये सारे टॉपिक्स हमें देखने को मिलते हैं। फिर इनका आपका एक्सरसाइज देखने को मिलता है, एलिमेंट्री लेवल एक्सरसाइज है 14C, 14D, फिर इंटरमीडिएट लेवल एक्सरसाइज आता है 14E। तो इस तरीके से टोटल हमें एफ एक्सरसाइज एफ तक देखने को मिला है इस पर्टिकुलर चैप्टर में, जो कि टोटल हमारे पास बन जाता है 19 क्वेश्चन हमारे पास 14F एक्सरसाइज में है। कहीं पर 12, कहीं 9, कहीं 10, कहीं 19 क्वेश्चन, यानी कि ऑन एन एवरेज 10 से 20 क्वेश्चन के आसपास हर एक्सरसाइज में देने की कोशिश की गई है। और मैंने एक चैप्टर देखा था टेंस, ये मुझे बहुत बड़ा चैप्टर लगा 46 से लेकर पेज नंबर 76 में। इसमें जो मैंने टोटल नंबर ऑफ एक्सरसाइजेस देख रखे थे ये बहुत ज्यादा थे। जैसे टोटल इसमें मैं जितना एक्सरसाइज देख पा रहा हूं, जेड तक तो आपके 26 हो गए, फिर ए वन करके आपके पास यहां पर 14 एक्सरसाइज और टोटल 40 एक्सरसाइज टेंस वाले चैप्टर में, यानी कि जिस चैप्टर में ऐसा कोई पर्टिकुलर फॉर्मेट नहीं अपनाया गया है कि इतना एक्सरसाइज देना जरूरी है ही है, जितना जहां जरूरत है उतना ही वहां फॉलो किया गया है, ताकि आप कम से कम टाइम में, रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ टाइम में आप अपने अच्छे तरीके से सिलेबस को, जहां पर जितना एक्सरसाइज सफिशिएंट है, जहां पर जितने एग्जाम्पल सफिशिएंट है, उस तरीके से बिल्कुल बोल सकता हूं पिरो पिरो कर नाप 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 के इस बुक को बनाया गया है। और सबसे प्रीमियम चीज मुझे लगी इस बुक की पेज क्वालिटी, मतलब बुक के प्राइसिंग को भी अगर हम ध्यान में देना तो बाकी सारे बुक से अफोर्डेबल रेट, मतलब रेट वही सारी चीजें चल जाती है, लेकिन आपका पेपर क्वालिटी उनसे काफी बेटर देखने को मिलता है।
तो प्रीमियम पेपर क्वालिटी और बता दूं टोटल पेज नंबर तो 424 पेजेस हमें देखने को मिल जाते हैं इस बुक के अंदर। बुक के पीछे आपके ऑथर का फोटो देखने को मिल जाता है इनके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ। इसी के साथ अगर बता दूं बुक की प्राइसिंग कितनी है तो 580 रुपीज हमें बुक के पीछे देखने मिलता है। और बाकी Amazon और Flipkart पे अगर चेक करना हो तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया ही गया है। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोलकर करिएगा। और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye, nice day, wish you all the best for future, enjoy journey.